दोस्तों, बसंत का मौसम आ गया है और अब धीरे धीरे मौसम में गर्मी बढ़ने लगी है। अगले महीने मार्च में आते आते और उसके बाद मई जून में तो गर्मी इतनी ज़्यादा बढ़ जाएगी कि धरती तपने लगेगी। ऐसे में चिंता हो जाती है गार्डनर्स को कि अपने प्लांट को हम कहाँ रखें और कैसे रखें, कैसे उनकी देखभाल करें। तो बहुत मुश्किल हो जाती है कि धूप में रखना है तो फिर उसके बहुत ज़्यादा देखभाल करनी पड़ जाती है और यदि छां में रखते हैं तो पता नहीं प्लांट सर्वाइव करेंगे या नहीं करेंगे। तो और सभी के पास ग्रीन नेट होते नहीं है, तरह तरह की सुविधाएँ होती नहीं है, तो ऐसे में मुश्किल हो जाती है कि कौन सा प्लांट ऐसा खरीदे जो कि हम शेड में यानी कि छाया में रख सकते हैं। तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ यही शेयर करूँगी कि कौन कौन से प्लांट है जिन्हें आप शेड में रख सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले है ये ऑस्ट्रेलियन अगेव। ऑस्ट्रेलियन अगेव बहुत ही खूबसूरत प्लांट होता है। यदि आप इसे अपने घर में रखते हैं, शेड में रखते हैं, छाया में रखते हैं तो आप बहुत ही एस्थेटिक लुक देगा। और जैसे देखिए दोस्तों, ये एक है, इसका नाम मैं भूल रही हूँ, ये भी काफ़ी सुंदर होता है। ये भी ड्रेसिना का ही एक वैरायटी है, कार्डिलॉन शायद इसका नाम है इस ड्रेसिना की इस वैरायटी का। ये भी बहुत ही खूबसूरत होता है क्योंकि कलर में इसका जो कलर है बहुत ही सुंदर होता है, ग्रीन और मैरून। और ये भी शेड में यानी कि छाया में बहुत अच्छे चलते हैं। और देखिए इसके प्लांट का जो, इसकी पत्तियों का कलर जो है कितना सुंदर है और कितनी चमक है। तो इस तरह की पत्तियां या प्लांट आप रखते हैं अपने घर में तो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है। इसे आप बाद में कटिंग करके एक प्लांट से कई सारे प्लांट बना सकते हैं। तो इस प्लांट को भी आप अभी नर्सरी से लाकर लगा सकते हैं जो कि आपके छाया में ही लगेंगे और बहुत ज़्यादा इनकी केयर करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि जो प्लांट छाया में रहते हैं वे बहुत ज़्यादा न तो उन्हें पानी चाहिए और न ही बहुत ज़्यादा fertilizer चाहिए। तो ऐसे में मैं ऐसे ही प्लांट के बारे में बतलाने बतला रही हूँ जिनके की रख रखाव यानी कि जिनकी केयर के बारे में आपको बहुत ज़्यादा चिंता नहीं करनी है, बहुत ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है, बहुत ज़्यादा उन्हें केयर नहीं करना है। तो उसके बाद है एग्लोनिमा। एग्लोनिमा की जितनी सारी वेराइटी है, सारी वेराइटी सारे शेड में ही रहते हैं, यानी कि ये तो इंडोर प्लांट है। आप इन्हें बिल्कुल शेड में रख लीजिए, अपने ड्राइंग रूम में रख लीजिए, अपने बरामदे में रख लीजिए, वहाँ बहुत अच्छे से चलेंगे। और उसके बाद देखिए जैसे ही फरवरी का मौसम आया है, धीरे धीरे गर्मी बढ़ रही है, तो इनकी ग्रोथ भी स्टार्ट हो गई है। और इन्हें भी आप कटिंग से लगा सकते हैं, इन्हें बेबी प्लांट से भी लगा सकते हैं। तो एक बार यदि आप इन्हें नर्सरी से ले आते हैं तो आपके बहुत सारे प्लांट बन जाते हैं। इस वैरायटी को शायद स्नो वाइट कहते हैं क्योंकि बिल्कुल स्नो की तरह ही यह प्लांट पत्तियों पर दिखलाई देता है। देखिए दोस्तों, अगेव के बारे में मैं फिर से बता रही हूँ कि अगेव जो है, जो इंडियन अगेव होता है, उसकी पत्तियां थोड़ी सी हार्ड होती हैं और इतनी ग्लॉसी भी नहीं होती है। लेकिन जो ऑस्ट्रेलियन अगेव है, ये हो सकता है नर्सरी में यदि छोटा प्लांट लाएं तो आपको 80 या 70 रुपीज़ में मिले, लेकिन बाद में जब ये बड़ा हो जाता है तो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है और बिल्कुल आप जहाँ भी रखेंगे वहाँ आपको एक एस्थेटिक लुक देगा। इनकी पत्तियाँ थोड़ी सी सॉफ्ट होती हैं। तो उसके बाद नेक्स्ट प्लांट है ड्रेसिना की एक और वेराइटी जो कि बहुत ज़्यादा वेरिएशन वाला होता है और आपको दिख रहा है कि ये कलर कितने ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं। बिल्कुल इसमें रेड कलर है, ग्रीन कलर है, मैरून कलर है। तो ये भी शेड में ही चलते हैं। देखिए धूप में रख देने से इनकी पत्तियां थोड़ी थोड़ी सी बर्न होने लगती हैं क्योंकि ये धूप को बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं।
इन्हें आप शेड में रखेंगे तो बहुत अच्छे से चलेंगे। और ये जितने भी प्लांट के बारे में दोस्तों मैं बतला रही हूँ, इन सबको सिर्फ आपको ईयर में यानी कि साल में एक बार fertilizer देना है। fertilizer के रूप में आप वर्मी कंपोस्ट दे देंगे या काउ डंग कंपोस्ट दे देंगे या फिर आप लीफ कंपोस्ट दे देंगे तो ये इनके लिए काफ़ी है। उसके बाद नेक्स्ट जो प्लांट है वो है बेबी सनरोज। बेबी सनरोज जाड़े में थोड़े से डॉर्मेंट हो जाते हैं, लेकिन जैसे ही गर्मी शुरू हो जाती है तो उसके पत्ते देखिए कितने ज़्यादा ग्रोथ में आ जाते हैं और बहुत चमक आ जाती है। ये भी सकलेंट वेराइटी के हैं और इन्हें भी बहुत ज़्यादा धूप नहीं चाहिए। बस थोड़े दिनों के बाद गर्मी से लेकर बरसात तक इसमें बहुत ही पिंक कलर के फ्लावर निकलते हैं, जो कि देखने में बहुत ही सुंदर होते हैं। बेबी सनरोज इसलिए कहा जाता है क्योंकि सन के निकलने के बाद ही ये रोज की तरह खिल उठते हैं। तो ये भी आप लगा सकते हैं, जो कि shade loving plant है। उसके बाद छाया में लगने वाले जो है वो डिफनबेकिया। डिफनबेकिया की दो तीन वेराइटी है और सारी की सारी वेराइटी ये छाया में ही लगते हैं, क्योंकि यदि धूप में लगाएंगे तो इनकी पत्तियां जो है वो बर्न होने लगेगी, जल जाएंगे और पौधा सर्वाइव नहीं कर पाएगा। तो ये शेड में ही अच्छे चलते हैं। दो तीन वेराइटी इसकी होती है, कोई सी भी वेराइटी ले ले और उसके बाद ये बेबी प्लांट से या कटिंग से बहुत अच्छे से ग्रो हो जाते हैं। तो बस एक बार यदि फिफ्टी या सिक्सटी रुपीज़ में ये मिलेंगे आपको नर्सरी में, एक बार आप ले आते हैं नर्सरी से तो बाद में आपको बहुत ही अच्छे से इनके कई सारे प्लांट बन जाएंगे और देखने में भी ये बहुत ही सुंदर लगते हैं, ईजी टू केयर है। ड्रेसिना की ये दूसरी वैरायटी देखिए कितना बड़ा सा प्लांट हो चुका है और इनके पत्ते थोड़े बड़े बड़े से हैं। तो ये भी आपके घर में चार चांद लगा देगा, जहां भी आप रखेंगे बहुत हरियाली फैलाएगा और ये जो है बहुत देखने में खूबसूरत लगता है। और इन्हें भी बहुत ज़्यादा आपको खाद या पानी देने की ज़रूरत नहीं की ज़रूरत नहीं होती। और उसके बाद है अरेलिया। अरेलिया प्लांट भी बहुत ही खूबसूरत होता है, कई तरह के होते हैं, मेरे पास तो तीन वेराइटी है। ये थोड़ा सा वेरिएशन वाला है और पत्ते भी देखिए इनके कितने खूबसूरत होते हैं। बहुत ज़्यादा इनकी कोई डिमांड नहीं होती है, ना तो इन्हें बहुत ज़्यादा fertilizer चाहिए, ना बहुत ज़्यादा पानी चाहिए, ना बार बार इनकी कटाई छटाई करनी है। तो एक बार साल में आप इन्हें पानी दे देते हैं और उसके बाद एक बार इन्हें fertilizer डाल देते हैं, कोई सी भी fertilizer हो, क्योंकि ये पत्ते होते हैं ग्रीन ग्रीन, तो नाइट्रोजन वाले fertilizer इन्हें देना ज़्यादा अच्छा लगता है। तो नाइट्रोजन वाले fertilizer में आप इन्हें दे सकते हैं गोबर की खाद, बिल्कुल सड़ी हुई गोबर की खाद देते हैं तो देखिए कितने इनके पत्ते कितने ही ग्रीन होते हैं और बहुत ही सुंदर बिल्कुल शेड में रहते हैं। मेरे यहाँ बिल्कुल ये शेड में मेरा जो ऐसा प्लेस है जहाँ पर धूप नहीं आती है या थोड़ी बहुत धूप छन कर के आती है, वहीं पर ये लगे हुए हैं और बहुत ही सुंदर से ये ग्रोथ कर रहे हैं। देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं, बिल्कुल ग्रीन ग्रीन। तो ये भी आपके गार्डन में, आपके घर में, आपके बरामदे में बहुत ग्रीनरी फैलाएंगे और इनको भी आपको बहुत ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आपको चिंता नहीं करनी पड़ेगी कि गर्मी से मैं अपने प्लांट को कैसे बचाऊं, क्योंकि इनको भी बहुत ज़्यादा केयर करने की ज़रूरत नहीं होती है।
उसके बाद अब देख लीजिए यहाँ पर एग्लोनिमा की और भी दूसरी वेराइटी है जो काफ़ी ग्रीन होते हैं। मेरे पास पाँच, चार पाँच वेराइटी है। ये वेराइटी भी बहुत ही हार्डी होते हैं क्योंकि ये भी देखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत होते हैं। इन्हें कटिंग से भी लगाया जा सकता है और इन्हें बेबी प्लांट से भी लगाया जा सकता है। देखिए तीन चार तो मेरे एक ही गमले में निकले हुए हैं। अगले साल नेक्स्ट ईयर मैं इन्हें अक्टूबर में रिपोर्ट करूंगी तो इनके और सारे प्लांट बना लूंगी। तब तक ये इनकी ग्रोथ भी थोड़ी अच्छी हो जाएगी। तो ये जब भी बढ़ जाते हैं तो बड़े ही खूबसूरत लगते हैं। अब देखिए इनकी जो दूसरी वैरायटी है ये भी कितने ही खूबसूरत है। तो पत्तों के कारण ही एग्लोनिमा को पसंद किया जाता है। कुछ वैरायटी थोड़े से डेलिकेट होते हैं, जो लिपस्टिक एग्लोनिमा है वो थोड़े से डेलिकेट होते हैं, उन्हें बचाना मुश्किल हो जाता है। तो विंटर में मेरे एक एग्लोनिमा नहीं बच पाए, लेकिन बाकी जो चार पांच वेराइटी है वो मेरे पास अच्छे से सर्वाइव कर रहे हैं, क्योंकि इन्हें भी बहुत ज़्यादा fertilizer की नीड नहीं होती है, इन्हें बहुत ज़्यादा पानी नहीं देना है। बस समय समय पर आपको हर दो दिन पर या हर दिन इनके पत्तों पर पानी से स्प्रे कर देना है। पानी से स्प्रे कर देने से इनकी मिट्टी में पानी नहीं भी डालेंगे, केवल पानी से स्प्रे कर देंगे तो इस तरह से ये बिल्कुल बहुत ही फ्रेश लगेंगे और इनसे इनकी नीड पूरी हो जाती है पानी की। तो ये देखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं। तो इस वेराइटी को भी आप ला सकते हैं और ये भी आपको 80 से 120 तक में मिल जाएंगे। उसी तरह से ये एक और वेराइटी है, इनकी भी कीमत बस 80 से 120 तक ही है। और देखिए जैसे ही वसंत आया सभी में नई नई ग्रोथ शुरू हो गई है और बेबी प्लांट से भी निकले हुए हैं। तो इस वेराइटी को भी आप लाकर लगा सकते हैं। तो इन्हें लगाने के बाद आपको किसी चिंता करने की ज़रूरत नहीं होती है। उसके बाद है फाइलोडेंड्रन। मेरे पास ये छोटी पत्तियों वाले हैं, बड़ी पत्तियों वाले भी होते हैं, नियॉन भी होते हैं। तो इनको भी बहुत ज़्यादा देखभाल की ज़रूरत नहीं होती है। मैंने जब से लगाया तब से एक बार इनमें fertilizer दिया है और ये देखिए कितने अच्छे से नई नई ग्रोथ कर रहे हैं और धीरे धीरे बढ़ते जा रहे हैं और मॉस स्टिक पर ये अच्छे से चढ़ रहे हैं। तो इन्हें भी आप लगा देते हैं, बिल्कुल ये शेड में रखे हुए हैं, कोई इनमें धूप में जरा भी नहीं है, एक घंटे की भी धूप इन्हें नहीं मिलती है, एक घंटे की भी नहीं मिलती है। लेकिन फिर भी ये जितने प्लांट मैं आप लोगों को दिखला रही हूँ इन्हें कहीं भी धूप नहीं मिलती है, ये शेड में ही रहते हैं और वैसे ही इतनी अच्छी ग्रोथ कर रहे हैं। जब शेड में नहीं रहते हैं तो इन्हें पानी की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है। उसके बाद है ये रबर प्लांट। रबर प्लांट भी shade me chalne Wale ही प्लांट होते हैं जो बहुत ज़्यादा खूबसूरत होते हैं। इनकी दो वेराइटी होती है, एक ग्रीन वाली और एक डार्क मैरून वाली। तो मेरे पास एक ग्रीन वाली है, एक डार्क मैरून भी आप ला सकते हैं, इससे भी आप एट्टी रुपीज़ में ला सकते हैं और एक बार ले आते हैं तो कटिंग से आप इन्हें बहुत सारे प्लांट इनके बना सकते हैं। उसके बाद है सिंगोनियम। सिंगोनियम की भी कई सारी वेराइटी होती है, पिंक भी होती है, वेरिगेशन वाला भी होता है, ये वाला भी होता है। आप किसी भी तरह से सिंगोनियम को ले आएंगे और ये मेरे बिल्कुल शेड में रखे हुए हैं। मैंने पहले ही आपको बताया कि यहाँ एक घंटे की भी धूप नहीं पड़ती है और यहाँ ये बड़े अच्छे से लगे हुए हैं, बहुत अच्छे से ग्रोथ कर रहे हैं। तो इस वेराइटी को भी आप ला के सिंगोनियम को भी लगा सकते हैं और अपने बरामदे में या अपने ड्राइंग रूम में रख देंगे तो इसे बहुत अच्छे से चलते रहेंगे। उसके बाद है नेक्स्ट प्लांट शेफलेरा। शेफलेरा बहुत ही सुंदर प्लांट होता है, इसे अम्ब्रेला प्लांट भी कहते हैं, इसे छतरी प्लांट भी कहते हैं। इसमें भी दो कलर के होते हैं, एक बिल्कुल ग्रीन होता है और दूसरा ये वेरिगेशन वाला होता है। तो ये बिल्कुल इंडोर तो नहीं रहते हैं, लेकिन ये shade loving plant है।
आप इन्हें ऐसी जगह रखें जहाँ की पेड़ों की छांव इन्हें मिलती हो। पेड़ों की छांव में ये बड़े अच्छे चलते हैं। आप इन्हें इंडोर रख देंगे तो इनके जो ग्रोथ है वो रुक जाएँगे और यदि धूप में रख देंगे तो इनकी पत्तियाँ बर्न होने लगेगी। देखिए कितने अच्छे से धीरे धीरे इनके बहुत सारे ब्रांच निकल जाते हैं और बिल्कुल अम्ब्रेला की ही तरह लगते हैं, इसीलिए इन्हें अम्ब्रेला प्लांट कहा जाता है। तो मैं तो इसे पेड़ की छांव में रखी हूँ और बहुत अच्छे से चल रहे हैं, तो इस प्लांट को भी आप ला सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है क्रोटॉन। क्रोटॉन भी न तो इंडोर प्लांट होता और न ही आउटडोर प्लांट होता है। मतलब आउटडोर तो आप रख सकते हैं, लेकिन खुली धूप में आप इन्हें नहीं रख सकते हैं। खुली धूप में रखेंगे तो इनका वेरिएशन चला जाएगा और तेज गर्मी से को बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे, तो धीरे धीरे ये डाई हो जाएंगे। इनकी कई सारी वेराइटी है, मेरे पास तीन चार वेराइटी है और सभी वेराइटी देखिए पेड़ की छांव में मैंने रखा हुआ है, तो ये कितने अच्छे से चल रहे हैं। बस सुबह की इन्हें एक घंटे की धूप मिलती है और उसी में इनकी ग्रोथ इतनी अच्छी हो रही है। तो इस तरह से इन्हें बहुत ज़्यादा किसी भी केयर की ज़रूरत नहीं पड़ती है। जितने भी प्लांट मैं आप लोगों को बतला रही हूँ दोस्तों, इनमें से कोई भी प्लांट ऐसा नहीं है जिन्हें आपको हर महीने fertilizer देना है। बस साल में एक बार या साल में दो बार आप fertilizer दे देते हैं तो उसी में ये बहुत अच्छे से ग्रोथ करते हैं। और कलर का वेरिएशन देखिए, आपके गार्डन में ये चार चांद लगा देगा। और कितने सुंदर सुंदर कलर होते हैं। देखिए ये भी मैंने लगाया, कटिंग से ही लगाया है और कटिंग से बहुत ही ईजीली ये लग जाते हैं। एक प्लांट आप लाते हैं तो कटिंग लेकर के आप कई सारे प्लांट इनके बना सकते हैं। इनकी एक और वेराइटी है जिसे मैंने कटिंग से लगाया। देखिए पत्तियां कितनी कर्ल है और इसी के कारण ये बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है स्नेक प्लांट। स्नेक प्लांट तो बिल्कुल इंडोर में रखने वाला है, जैसे कि आप इसे अंधेरे कमरे में भी रख देंगे तो भी ये ग्रोथ करते रहेंगे। और सबसे बड़ी विशेषता ये है कि एयर प्यूरिफायर है, यानी कि आपके घर की जितने भी विषैली हवा है, जितनी भी गंदगी है, जितनी भी नेगेटिव वाइब्स है, उन सबको दूर करने के लिए ये अकेला ये पौधा काफ़ी होता है। तो आपके एक घर के एयर को प्यूरिफाई करके आपके घर को बिल्कुल शुद्ध तरोताज़ा बना देता है। और इन्हें आप कमरे में रख दीजिए। इनकी ग्रोथ थोड़ी सी स्लो होती है, इसलिए इन्हें बहुत ज़्यादा fertilizer की ज़रूरत नहीं होती है, बहुत ज़्यादा पानी की भी ज़रूरत नहीं होती है। और इन्हें आप बेबी प्लांट से प्रोपोगेट कर सकते हैं, डिवाइड कर सकते हैं, या फिर आप इन्हें पत्तियों से भी ग्रो कर सकते हैं। तो ये इनकी विशेषता होती है। स्नेक प्लांट तो ऐसा होता है कि आप छोटे छोटे से प्लांटर में भी लगा देते हैं तो भी ये चलते हैं। ये क्योंकि ये ड्वार्फ वेराइटी है इसलिए छोटे छोटे प्लांटर पे है। मेरे पास जो देसी वेराइटी वो काफ़ी लंबी हो गई है और वो मेरे अंदर घर के कमरे में रखे हुए हैं, तो वो काफ़ी लंबी हो गई है। बहुत सारे उसमें बेबी प्लांट भी निकल गए हैं। तो आप ड्वार्फ वेराइटी भी लगा सकते हैं जो कि एटी रुपीज़ से मिलेगा, और देसी वेराइटी लेंगे तो आपको फोर्टी से फिफ्टी रुपीज़ में ये आपको नर्सरी से मिल जाएगा। और एक बार नर्सरी से ले आते हैं तो आपके घर में मेरे जैसे ढेरों स्नेक प्लांट बन जाते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने बहुत सारे आप लोगों को छाया वाले प्लांट के बारे में बताया है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट कीजिए और मेरे चैनल पे नए हैं तो मुझे सब्सक्राइब भी कर लीजिए। इसी तरह से आप भी शेड वाले प्लांट लाएं और बिना किसी झंझट के, बिना किसी चिंता के प्लांट को लगाएं और खुश रहें। Thank you.